नमस्कार दोस्तों, जैसे कि मैंने अपने पिछले वीडियो में बताया था कि NPS और जो पुरानी पेंशन योजना है उसमें हमें कितनी कितनी पेंशन मिलेगी, किसमें कितनी मिलेगी, किसमें फ़ायदा है किसमें नहीं, वो मैंने आपको सब पिछले वीडियो में क्लियर कर दिया था। उस वीडियो के बाद कुछ मेरे दोस्तों की क्वेरी आई कि कुछ लोग बोलते थे कि हमको <clears throat> जो nps system है उसमें gpf में पैसा हमको कम मिलेगा और जो पुरानी पेंशन होती थी उसमें gpf में पैसा बहुत ज़्यादा मिलता है। मतलब उन लोगों के हिसाब से शायद पुरानी पेंशन के हिसाब से हमारे अकाउंट में जो gpf का पैसा जमा होता है उससे आदमी करोड़पति बन जाता है, ऐसा वो समझते हैं। तो उनकी इसी समझ, जो भी वो समझते हैं, उनकी इसी <clears throat> जो क्वेरी है उसको मैं इस वीडियो में पूरी कर देता हूँ। मैं आपको सामने दिखाऊंगा किस में कितनी पेंशन मिलने के बाद कितना gpf बनेगा, nps में कितना gpf बनेगा, पुरानी पेंशन में कितना बनता, वो मैं इस वीडियो में आपको क्लियर कर देता हूँ। तो दोस्तों, जैसे कि मैं आपको बता देता हूँ कि मैं जो gpf कैलकुलेशन है वो बिल्कुल बेसिक सैलरी 1900 ग्रेड पे वाला, जो मिनिमम सैलरी वाला जो कर्मचारी होता है उसका लेकर मैं चलता हूँ। तो जैसे कि एक सिंपल बीस बाईस हज़ार की नौकरी वाला आदमी जो बिल्कुल नया लगा है 1900 ग्रेड पे वाला, थर्ड ग्रेड वाला, उसका जो है NPS में, मैं पहले NPS की बजाय gpf में कैलकुलेशन करके आपको दिखा देता हूँ। gpf में पैसा कटता है हमारा, मान लीजिए आपकी सैलरी इक्कीस बाईस हज़ार रुपये कुछ है, जो बिल्कुल न्यू लगा हुआ है जॉइनिंग वाला, तो उसका gpf का पैसा पर महीने कटेगा बाईस सौ पचास रुपये, जो कि हम मान लेते हैं। मान लीजिए बाईस सौ पचास रुपये पर महीना gpf में कट रहा है, तो मैं इसमें आपको बता देता हूँ बाईस सौ पचास रुपये gpf का। इसके बाद how many month will you continue the SIP, मतलब कितने साल नौकरी, तिरसठ साल के साठ साल के हिसाब से या तिरसठ साल के हिसाब से या जितना भी है, तीन सौ छियानवे महीना, क्योंकि मैंने पिछली वीडियो में तीन सौ छियानवे महीना की कैलकुलेशन के हिसाब से किया था, तो तीन सौ छियानवे महीने हमारी जॉब रहेगी। तो तीन सौ छियानवे महीने तक कैलकुलेशन। और हाँ, एक बात और बताता हूँ, इस वीडियो में मैं हमारी जो बीच में ग्रेड पे दस साल बाद जो ग्रेड पे बढ़ता है वो मैंने ऐड नहीं किया, तो ये मिनिमम से मिनिमम जो हमारा होगा gpf उसकी कैलकुलेशन में आपको बता रहा हूँ। तीन सौ छियानवे महीने तक हम एसआईपी करते हैं और आपको पता होना चाहिए कि gpf में रिटर्न हमको साल का कितना मिलता है। gpf में रिटर्न एफडी, जो बैंक हमें एफडी देती है उससे point five, point six, zero point five, zero point six percent ज़्यादा ही हमको मात्र gpf में मिलता है। अभी बैंक एफडी पर पाँच परसेंट ब्याज दे रही है, तो मैं gpf का साढ़े पाँच परसेंट, छः परसेंट मान लूँ, लेकिन मैं इससे भी ज़्यादा लूँगा आपके हिसाब से, कुछ लोग की संतुष्टि हो जाएगी ना, इसलिए मैं पाँच परसेंट एफ डी में ब्याज मिलता है बैंक, मैं gpf में सात परसेंट लेके चल रहा हूँ। मैं gpf में सात परसेंट ब्याज पर साल का लेके चलता हूँ, ज़्यादा है जी, कम नहीं है। और हाउ मच एनुअली इंक्रीज, मतलब हर साल कितना परसेंट हमारी सैलरी इंक्रीज़ होगी, तो उसका है। तो मैं आठ परसेंट जी मिनिमम मिनिमम लिया है, क्योंकि पिछली वीडियो में मैंने अपनी सैलरी आठ परसेंट मतलब तीन परसेंट डी ए दो बार बढ़ता है तो छः परसेंट और एक आध बार इंक्रीमेंट लगता है तीन परसेंट तो नौ परसेंट होता है, तो उसका भी मैंने मिनिमम आठ परसेंट लिया है। तो आठ परसेंट हमारी सैलरी हर साल बढ़ती है मान लीजिए, तो उसका आठ परसेंट इंक्रीमेंट ये। अब देखिए कि हमारी पूरी तीन सौ छियानवे महीना तैंतीस साल की नौकरी में हमें कितना पैसा मिलता है। तो देखिए मैंने पूरी कैलकुलेशन कर ली। इसके बाद जो नॉर्मल पेंशन सिस्टम, पुरानी पेंशन सिस्टम, उसमें हमारा gpf का नौकरा पूरी ज़िंदगी में कितना ऐड हो पाएगा, मिनिमम है, क्योंकि इंक्रीमेंट इसमें हमारे जो दस साल बाद इंक्रीमेंट लगे वो हमारा हमने इसमें ऐड नहीं किया, तो उसको अलग रख दीजिए। तो देखिए इसमें हमारा हमारा होगा <clears throat> total S I P amount invested with annual increase बीस लाख इकतीस इकहत्तर हज़ार, बीस लाख इकहत्तर इकतीस हज़ार चार सौ अस्सी रुपये ये हम हमारा इन्वेस्ट अमाउंट इन्वेस्ट अमाउंट है जो हमारे सैलरी से कटेगा। इसका सात परसेंट ब्याज से gpf का जो ब्याज हमको मिलेगा, सात परसेंट मैंने ज़्यादा लिया था, इतना मिलना भी नहीं है, लेकिन फिर भी सात परसेंट ब्याज से टोटल ब्याज होगा पचहत्तर लाख पैंसठ हज़ार सात सौ चवालीस रुपये। मतलब टोटल हमारे अकाउंट में gpf में हमारे रिटायरमेंट तक इसके हिसाब से होंगे पंचानवे लाख संतानवे हज़ार दो सौ चौबीस रुपये, जो कि सात परसेंट का ब्याज लिया है तब, बल्कि मिलता नहीं है, लेकिन फिर भी मान लीजिए मिल गया। पंचानवे लाख संतानवे हज़ार दो सौ चौबीस रुपये हमको हमारे पुरानी पेंशन सिस्टम के थ्रू gpf में पैसा जमा होगा वो मिलेगा। राउंड फिगर में एक करोड़ मान लीजिए आप, ओके। अब मैं पूरी कैलकुलेशन करके अभी दिखाऊंगा, बस आप थोड़ा दिमाग लगाइएगा। एक करोड़ रुपए हमें पुरानी पेंशन के हिसाब से, अब नई पेंशन के हिसाब से कितना मिलना है nps के हिसाब से, उसकी कैलकुलेशन मैं करके दिखाता हूँ आपको। नई कैलकुलेशन के हिसाब से nps system में बाईस सौ पचास रुपये हमारा इनिशियल अमाउंट था, तो बाईस सौ पचास रुपये गवर्नमेंट ने मिला है, तो हमारा हो गया पैंतालीस सौ रुपये। तो इनिशियल पैंतालीस रुपये जमा हुए कितने महीने तक, तीन सौ छियानवे महीने तक, तैंतीस साल की नौकरी। रिटर्न मिनिमम ले रहा हूँ दस परसेंट, जो कि अभी सोलह सत्रह परसेंट चल रहा है। अभी हमारे nps में आप देखोगे तो सोलह सत्रह परसेंट का रिटर्न दे रहा है हमारा पोर्टफोलियो, लेकिन फिर भी मैं मिनिमम दस परसेंट लेके चल रहा हूँ, मात्र दस परसेंट मिनिमम, दस परसेंट तक का हमें हर साल ब्याज मिलता रहेगा। और एनुअल इंक्रीज आठ परसेंट जो कि हमने उसमें भी ली थी। अब देखिए हमारा कितना जमा हुआ, कितना मिला, वो मैं आपको क्लियर कर देता हूँ। ये देखिए यहाँ total S I P amount invested with annual increase चालीस लाख बासठ हज़ार नौ सौ साठ रुपये हमारे सैलरी से कटे, सैलरी से प्लस गवर्नमेंट ने जो मिला है। टोटल इन्वेस्टेड हमारा चालीस लाख बासठ हज़ार नौ सौ साठ रुपये, जिसका हमें ब्याज लगाकर और पूरा एसआईपी जो है टोटल बनेगा पैसा तीन करोड़ पैंसठ लाख अड़सठ हज़ार चार सौ अंठानवे रुपये। मतलब टोटल हमारा NPS फंड में टोटल मनी हो जाएगा चार करोड़ छः लाख इकतीस हज़ार चार सौ अट्ठावन रुपये। आप सोच भी नहीं पा रहे होंगे ये क्या है। अब मैं आपको और दिखा देता हूँ। पुरानी पेंशन में थे पंचानवे लाख संतानवे, एक करोड़ रुपए ओनली, राउंड फिगर एक करोड़। NPS में चार करोड़। अब आप कहोगे कि चार करोड़ मिलने थोड़ी ना, हमें तो साठ परसेंट मिलेगा इसका। ओके, इसका साठ परसेंट कर लेते हैं हम लोग, तो चार करोड़ हम राउंड फिगर में इसको कम कर लेता हूँ, चार छः लाख हटा देता हूँ, चार करोड़ रुपए। चार करोड़ रुपए का साठ परसेंट कितना होता है? अब मैं आपको दिखा देता हूँ चार करोड़ का साठ परसेंट कितने ज़ीरो होते हैं, मैं तो मुझे तो ये भी नहीं पता। चार करोड़ रुपए इसका साठ परसेंट दो करोड़ चालीस लाख रुपए। अब इसका मतलब ये है कि nps system में रिटायरमेंट के टाइम पर हमको दो करोड़ चालीस लाख रुपए मिलने वाले हैं और बाकी रुपए अकाउंट में ही जमा रहेगा, जिसका ब्याज हमें पेंशन के रूप में मिलेगा। लेकिन वो पैसा भी हमारा है, हमारे मरने के बाद वो हमारी फैमिली के लिए मिलता है, वो पैसा भी हमारा है। वैसे तो पूरा चार करोड़ भी हमारा है, पूरी पेंशन भी हमारी है उससे जो बनती है, लेकिन जो चालीस परसेंट रह जाएगा वो हमा, हमारे मरने के बाद हमारी फैमिली को पूरे ही पूरा रुपये मिलने वाला है। लेकिन मैं वो छोड़ देता हूँ। दो करोड़ चालीस लाख रुपए हमारा है। पुरानी पेंशन में कितना मिल रहा था? एक करोड़। नई पेंशन में NPS में दो करोड़ चालीस लाख रुपए, फिर से ढाई गुने से ज़्यादा। अब आप खुद ही सोच सकते हैं कि पुरानी पेंशन और न्यू nps system में क्या फ़ायदा है। ये टोटल मैंने आपको कैलकुलेशन करके बता दिया है, कोई हवा में बात नहीं की है। क्या मिनिमम लिया है? ये मिनिमम है, मिनिमम, क्योंकि इसमें मैंने फिर से बता रहा हूँ कि इसमें मैंने जो दस साल बाद हमारा जो सैलरी इंक्रीमेंट, ग्रेड पे इंक्रीमेंट होता है वो इसमें ऐड किया ही नहीं है। ये मिनिमम है इतना, इससे ऊपर ही बनने वाला है हमारा पैसा जो भी है, इससे कम नहीं। तो <coughs> इस वीडियो में मैंने आपको क्लियर कर दिया कि NPS में हमें कितना gpf मिलने वाला है, पुरानी स्कीम में, पुरानी पेंशन स्कीम में कितना gpf मिलेगा। अब आप खुद ही देख लीजिए कि कौन सी स्कीम अच्छी है, पुरानी पेंशन स्कीम अच्छी है कि NPS अच्छी है, जो मैंने क्लियर कैलकुलेशन करके आपको दिखा दिया है दोस्तों।